Hi guys, welcome to YouTube. तो आज की वीडियो में हम क्रिएट करने वाले हैं navigation बार को bootstrap के अंदर। सो काफ़ी इजी है navigation बार को क्रिएट करना bootstrap के अंदर और इसके काफ़ी एडवांटेजेस हैं। इजी टू क्रिएट है और responsive है और काफ़ी अच्छा जो है लुक देती है हमारी वेबसाइट को। So guys let's get started. तो अब कोडिंग स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। सो यहाँ पे मैंने डॉक्यूमेंट क्रिएट कर लिया हुआ है और यहाँ पे html की कोडिंग लिख दी है और साथ में इंक्लूड कर दी है मैंने फाइल्स bootstrap की। सो अब स्टार्ट करते हैं हम कोडिंग यहाँ पे। सो अब यहाँ पे कोडिंग स्टार्ट करते हैं। तो बॉडी के अंदर हम कोड लिखेंगे हमारी navigation बार का। सो अब यहाँ पे हम लिखेंगे nav। सो हम navigation बार को डिफाइन कर सकते हैं nav से या फिर div class भी हम इसे दे सकते हैं, लेकिन हम nav इसलिए दे रहे हैं ताकि हमें रिमेंबर करने में आसानी रहे कि हमने ये क्लास यूज़ की है सिर्फ और सिर्फ हमारी navigation बार को क्रिएट करने के लिए। तो इसलिए हम nav क्लास यहाँ पे दे रहे हैं। सो nav क्लास के अंदर अब हम लिखेंगे navbar. So navbar indicate करता है हमारी bootstrap में कि हम क्रिएट कर रहे हैं एक navigation बार को। सो यहाँ पे हमने बताया इसे कि हम एक navbar क्रिएट कर रहे हैं। सो अब हम स्पेस देंगे यहाँ पे और अब हम इसे बताएंगे कि वो किस टाइप की है। सो हमारे पास यहाँ पे टू टाइप्स की जो है navigation बार आती है bootstrap के अंदर। एक है डिफ़ॉल्ट जो कि ग्रे कलर में आएगी और एक है इन्वर्स जो कि ब्लैक कलर में आएगी। सो हम यहाँ पे इसे पहले डिफ़ॉल्ट देंगे, चेक करेंगे हम इस वाली को। सो navbar डिफ़ॉल्ट मैंने यहाँ पे दे दी। सो यहाँ पे default navbar हमारे पास क्रिएट होगी। So first line of code हमने यहाँ पे लिख दी। अब सेकंड लाइन हम यहाँ पे लिखने वाले हैं जो कि है डिव क्लास। अब हम इसे डिव क्लास दे रहे हैं और यहाँ पे लिखेंगे कंटेनर। सो अब ये चीज़ हमने क्यों लिखी है, आपको पता ही होगा कि कंटेनर का यूज़ क्यों होता है। सो अगर देखा जाए तो मैं यहाँ पे ड्रॉ करके आपको बताता हूँ कि क्या हो रहा है यहाँ पे एक्चुअल में। सो ये है हमारे पास एक वेब पेज। सो इसकी ये टोटल विड्थ है, ओके, ये फुल वेब पेज हमारे पास है। सो हम कंटेनर का यूज़ इसलिए करते हैं कि जब भी हम इसमें टेक्स्ट एडिट करेंगे या कुछ भी इस वेब पेज में हमारे कंटेनर के अंदर, सो वो इस वेब पेज के हाफ पेज से शुरू होगा। लेकिन इस केस में हमने क्या किया है कि हमने एक navigation बार को क्रिएट किया है जो कि कुछ इस तरह की होगी और इस navigation बार के अंदर हमने कंटेनर दिया हुआ है। सो जो भी डाटा इंसर्ट होगा वो इस navigation बार के हाफ से स्टार्ट होगा। अगर मैं यहाँ पे कंटेनर फ्लूइड टाइप देता हूँ तो जो भी डाटा होगा ये वो पूरी navbar पे आएगा, मतलब कि स्टार्टिंग से स्टार्ट होगा और कंटेनर में सिर्फ उसके हाफ से स्टार्ट होगा, जैसा कि यूजुअली होता है। सो अब हम वापस से कोड में आते हैं। सो यहाँ पे हमने इसे दे दी है कंटेनर। सो अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं कि अब हम एक मेन हेडिंग होती है हमारे पास हमेशा ही हमारे navigation बार में, जो कि हो सकती है आपकी होम या फिर आपकी वेबसाइट का नाम। सो उसे हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे अब। सो इसके लिए हम लिखेंगे यहाँ पे div class. Okay, सो यहाँ पे मेन जो है ये टेक्स्ट है, तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं navbar header. सो यहाँ पे हम navbar header create कर रहे हैं एक इसी के अंदर। सो अब हम डाउन फिर से एंटर, अब हम यहाँ पे जो है उसे नेम दे देंगे उस चीज़ को। सो आप सिंपली टेक्स्ट की फॉर्म में दे सकते हैं, h1 tag का यूज़ कर सकते हैं, आप p tag का यूज़ कर सकते हैं। तो लेकिन मोस्टली हम क्या करते हैं उस चीज़ को हम लिंक भी देते हैं। सो लिंक देने के लिए हम a tag का यूज़ करते हैं और फिर आप सो यहाँ पे हम उसे लिंक दे देते हैं इजीली। ओके, सो यहाँ पे अब मैं क्लास दे रहा हूँ, इसे क्लास दे देता हूँ यहाँ पे। सो इसकी जो क्लास आएगी काफ़ी ईजी है, navbar. Okay, so navbar, और उस चीज़ का जो भी नाम होगा वो हमारा ब्रांड होगा एक तरह से। जो भी मेन हेडिंग होती है हमारी वो ब्रांड की करते हैं हम। जैसे कि हम वेबसाइट है फेसबुक की, तो वहाँ पे उनका ब्रांड है फेसबुक, तो उनकी जो मेन हेडिंग है वो है फेसबुक। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, ब्रांड, क्योंकि हम एक ब्रांड का नाम दे रहे हैं यहाँ पे। सो अब सिंपली उस चीज़ का नाम यहाँ पे लिख देंगे हम my website. तो मैंने यहाँ पे my website लिख दिया है सिंपली, और ए टैग को क्लोज़ कीजिए। फिर हमें जो है क्लोज़ करना है div class navbar header को क्लोज़, क्योंकि अब हमारा जो ये काम है हो चुका है ख़त्म। सो इसे क्लोज़ कर लिया। अब सिंपली हम हमारे डिव कंटेनर को भी क्लोज़ कर देते हैं नीचे, और nav को भी क्लोज़ कर लिया। सो इन्हें क्लोज़ करने के बाद हम रन कराते हैं इसे। सो रन कराने के बाद कुछ इस तरह का जो रिज़ल्ट हमारे पास आया। सो आप देख सकते हैं इसका जो कलर है थोड़ा ग्रे है, क्योंकि डिफ़ॉल्ट कलर हमारे पास navbar का ग्रे है। हम सिंपली जो टेक्स्ट है यहाँ पे हमारे पास my website का, इसे चेंज कर सकते हैं css के थ्रू। हम सिंपली यहाँ पे स्टाइल भी दे सकते हैं इसके अंदर। ओके, सो अभी मैं वो नहीं करूँगा यहाँ पे। सो अब मैं आपको इन्वर्स बताता हूँ। सो इन्वर्स कैसी है, इनवर्स। सो इन्वर्स यहाँ पे लिख दिया मैंने, रन करवाता हूँ तो आप देख सकते हैं जो इन्वर्स कलर है वो ब्लैक होता है हमारे पास bootstrap के अंदर। सो अब हम इसमें और एडिटिंग करते हैं, क्योंकि हमारे पास navbar में बहुत सी ऑप्शंस होती हैं। होम हो गई, कोई भी ट्यूटोरियल या अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस, वो सारी ऑप्शंस हमारे पास navigation बार के अंदर आती हैं। तो उसे क्रिएट करेंगे अब हम। सो यहाँ पे सिंपली इसे क्रिएट करने के लिए हमें एक अनऑर्डर लिस्ट को क्रिएट करना पड़ेगा यहाँ पे। सो इसके लिए हम लिखेंगे UL। Okay, UL। अब जो है इसे क्लास दे देंगे हम, यहाँ पे क्लास दे दी। अब यहाँ पे क्लास के अंदर हम लिखेंगे navbar. ओके, पर उससे पहले हम लिखेंगे nav, क्योंकि ये जो अनऑर्डर लिस्ट है हम डालने वाले हैं कहाँ पे, nav के अंदर। सो nav के अंदर ये अनऑर्डर लिस्ट आएगी, इसलिए हमने यहाँ पे nav लिखा। अगर यहाँ पे डिव होगा तो हम डिव लिखेंगे। ओके, सो अब यहाँ पे nav लिखने के बाद हम लिखेंगे यहाँ पे navbar navbar और हाइफन। सो ये किस चीज़ के लिए हम क्रिएट कर रहे हैं, ये navbar के लिए क्रिएट कर रहे हैं और यहाँ पे हमने nav लिखा हुआ है। सो nav के अंदर जो है ये सारा कोड है, तो ये चीज़ UL unordered list आएगी nav के अंदर, तो इसलिए हम यहाँ पे भी navbar के बाद हाइफन nav लिखेंगे सिंपली। अब यहाँ पे लिस्ट क्रिएट करने वाले हैं हम। सो यहाँ पे लिस्ट क्रिएट करने के लिए li simply use होगा। इसे क्लास दे सकते हैं हम एक्टिव, एक्टिव से जो है वो एलिमेंट एक्टिव रहेगा हमेशा, उसका कलर थोड़ा डिफरेंट रहेगा। और हम यहाँ पे ऑफ कोर्स दे सकते हैं लिंक्स, तो उसके लिए अगर इसे लिंक देनी है तो सिंपली यहाँ पे लिखेंगे ए और रफ और यहाँ पे लिंक दे देंगे कोई भी, और यहाँ पे लिख दूंगा मैं जैसे कि कॉन्टैक्टस और ए को क्लोज़ किया, अब li close हुआ। सो इस तरह से एक और li मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ। अब यहाँ पे क्लास एक्टिव नहीं दे सकते हम क्योंकि एक क्लास एक्टिव दे चुके हैं हम। सो इसे क्लोज और ए को फिर से स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे यूट्यूब लिख देता हूँ मैं, नहीं यार कुछ भी लिख दो, सब्सक्राइब, ओके हो गया। अब इस li को भी क्लोज़ किया। अब जो है हमें UL को क्लोज़ करना है तो UL close किया, सेव करेंगे अब इसे हम और सिंपली जाएंगे और रन करवाएंगे। सो आप देख सकते हैं कि कॉन्टैक्ट और सब्सक्राइब यहाँ पे क्रिएट होके आ चुका है। बहुत ही ईजिली हमने क्रिएट कर दिया यहाँ पे navigation बार। सो और इसमें अगर आपको ड्रॉप डाउन्स ऐड करने हैं तो सिंपली जो है मेरी ड्रॉप डाउन्स की वीडियो देखिए, वहाँ का कोड से आपको पता लग जाएगा कि किस तरह से यहाँ पे ड्रॉप डाउन्स क्रिएट करने हैं। सो गाइज़ अब यहाँ पे जो है हमारे पास सिर्फ टू कलर्स हैं, एक है ब्लैक और डिफ़ॉल्ट कलर जो कि ग्रे है हमारी navbar का। अगर आपको कस्टम कलर देना है इसे रेड कलर, तो सिंपली css का यूज़ कीजिए। हेड पे जाइए, यहाँ पे स्टाइल शीट हम क्रिएट करेंगे। अब स्टाइल, ओके, तो स्टाइल के अंदर हम एडिट करने वाले हैं navbar को। सो बहुत ईजी है, .navbar, डॉट हमने इसलिए लगाया कि जब भी हम क्लास लेते हैं bootstrap की तो इसे एडिट करने के लिए हमेशा डॉट और उस चीज़ का नाम आएगा। सो .navbar को एडिट कर रहे हैं तो navbar आएगा और यहाँ पे आएगा कर्ली ब्रेसेस। सो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर हमें चेंज करना है टू रेड और सिंपली लिखा बैकग्राउंड कलर रेड और ये जो है हमारे पास रेड कलर की आ गई। अब जो हमारे पास एक्टिव कलर है वो ब्लैक इसलिए है क्योंकि हमें यहाँ पे भी जो है ये सब कुछ चेंज करना पड़ेगा, navbar nav को चेंज करना पड़ेगा वगैरह वगैरह, इन सभी को हमें चेंज करना है। सो गाइस काफ़ी इजी है ये सब कुछ यहाँ पे करना अगर आप इसका यूज़ कर रहे हैं। सो गाइस इसी तरह से हम क्रिएट करते हैं यहाँ पे navbar, तो काफ़ी ईजी है, ट्राई कीजिए इस चीज़ को। और इसे अच्छे से एडिट करने के लिए आप सिंपली क्या कर सकते हैं, css add कर सकते हैं अगर आपको कस्टम कलर्स चाहिए अपने navbar में। So guys thank you so much for watching my this video, please like share and subscribe. Thank you so much, bye, take care.
Thank you so much for watching my this video. Please like, share and subscribe. Subscribe करने के लिए आपको एक बटन दिखाई दे रहा होगा नीचे सर्कल शेप में, तो उस सर्कल शेप के बटन में आप क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। बहुत ईजी है और फ्री है सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब करने से आपको पता लग जाएगा कब कब मैं इस तरह की वीडियोस अपलोड करता हूँ और आप कब कब उन्हें देख सकते हैं। सो गाइस सब्सक्राइब कीजिए और एक साइड पे आपको शो हो रही होगी कुछ वीडियोस, तो गाइस उसमें भी क्लिक कीजिए और उन वीडियोस को भी देखिए, क्या पता आपके काम की हो। So guys thank you so much.